बॉलिवूड एक्ट्रिस कियारा अडवानी की फिल्म इंदू की जवानी सीनेमा घरों में रिलीज होने जा रही है। आईए आपको बताते हैं फिल्म से जुरी कुछ रोमान्चक बात है। ग्लैम गर्ल के रूप में पेश किया है। वही ट्रेलर में मली का दुआ को भी दिखाया गया है जो इंदू की सबसे अच्छी दोस्त हैं जो सोनल की भूमी का निभाते हुए दिखायी देंगी। जो अपनी दोस्त को शलाह देने की होर में लगी रहती है। ट्रेलर में दिखाया गया कि आदित्य सिल्व समर के किरैदार को करते हुए दिखायी देंगे। इंदू को वैसा लड़का नहीं मिलता जैसा वह चाहती है। फिर उनकी लाइफ में एक लड़के की इंटरी होती है। लेकिन लड़का पाकिस्तानी है और बाद में इंदू को लगता है कि वो एक आतकवादी है। कुछ मीडिया रिपोर्ट के माने तो इंदू की जवानी पिछले साल रिलीज होने वाली थी। लेकिन कुरोना काल के कारण फिल्म की रिलीज चल गए थी। वही कियारा अड़वानी ने इंदू की जवानी के ओर सिनेमा होल में अपनी फैमली के साथ देखते हुए फोटो शेयर की और लिखा है। आखेकार सिनेमा की तरफ वापसी हुई। बिग स्क्रीन को बहुत ही ज़्यादा मिस कर रही थी। पिछले रात परिवार के साथ हिंदू की जवानी देखी और कमाल का अनुभाव था। सुपर सर्विस और सैनिटाइजेशन। अब दोस्तों और परिवार के साथ ठेटर में फिल्म देखने का आप इस सर्विस से इंतजार कर रही हूँ। कल मिलते हैं यह एक डेट है। इस तरफ यारा आरवानी ने दर्शकों को सीनेमा घर आने के लिए प्रेडित भी किया है। खबरों में बने रहने के लिए चैनल को सब्सकाइब करें और यह बैल आइकन जरूर दबाएं।